नमस्ते कैसे हो आप लोग, I hope सब कीक होंगे तो मैं जैसे ही एक क्रोशे की एक जैकेट बनानी जा रही हूँ तो आओ सिखें कि क्रोशे की जैकेट कैसे अपलाई किया जाता है कि कैसे इसमें डिजेन अपलाई करेंगे तो मैं बताते हूँ यह मैंने बटन की सैड़ वाला बना रखा है अब बनाऊंगी मैं काज वाला सैड का तो इसका डिजेन जो पढ़ता है पहले उल्टी सैड से पढ़ता है तो यह मैंने बौडर बना लिया इतना तीन लाइन का अब मैं इसके उल्टी सैड से डिजेन डालन सुरू करूंगी तो आप देखे सबसे पहले मैं किनारे में दो चावल बनाउंगी फिर मैं एक चेन लूंगी फिर मैं दो छोड के तीसरे में चार बनाउंगी चार चावल बनाऊंगी, दो बना लिए, एक चेन लेली, फिर दो चावल बना लिए, फिर एक चेन लेकर एक छोड़के दूसरे में मैं छे बनाऊंगी, छे चावल बनाऊंगी, एक हो गया, दो, तीन, चार, पांच, छे, छे बना लीए अब मैं इसमें दो चेन डालूँगी दो चेन डाल दिये एक दो छोड दिये फिर मैं छे चेन बनाऊंगी छे चावल बनाऊंगे, तीन, चार, पांच, छे, फिर मैं एक चेन बनाऊंगे, फिर एक छोड़के, दूसरे में मैं यहां से लेलूंगी नीचे से, तो इसमें मैं चार चावल बनाऊंगे, दो बन गए, एक चेन बना ली, फिर दो चावल और बनाने, फिर एक चेन लूंगे, फिर मैं एक छोड़के, दूसरे में फिर छे चावल बनाऊंगे, पांच और एक छे, फिर दो चेन लूंगे, दो चेन लेले, एक और दो चावल छोड़के, फिर छे चेन और लूंगे, तो पहले छे चेन बना लेती हूं, छे चावल बनाके एक चेन लेली, फिर चार बनाऊंगे, इस परकार मेरी ये, तीन फली पड़ेगी, एक, दो और तीन, तीन फली मेरी ये पड़ेगी, और आठ फंदू का मैं बोर्डर बनाऊंगी, एक फली मैं ये डालूंगी, एक, द तो तीन चार फली मेरी ये चार वाली बरेगी जो ये फूल बन रहा है और तो मैं यहां पर पिलेन लूँगी जो मैंने किनारे में आखरी में दो पिलेन लिये थे यहां पर तो दो यहां पर भी लूँगी तो पहले मैं इसको बना लेते हूं फिर दिखाते हूं आगे तो मेरी तीन डिब्बी पड़ गई हैं एक डिब्बी मेरी यहां से पड़ गी एक यहां से पड़ गी तीन डिब्बी हो गई अब मैं यहां last में दो बना लिये फिर एक chain बना लोंगी अब मैं पट्टी के फंदे आठ चावल है मेरे पास तो आठ डबल कुरुशे बना लेऊंगी पहले अब मैं वापिस आ गई हैं पहले मैं पट्टी के फंदे बना लेते हूं आठ डबल कुरुशे ये मेरे आठ डबल कुरुशे हो गए फिर एक चेन ले लूँगी फिर इस दो जो बनाएं मैंने दो डबल कुरुशे ये बना ले इसके बाद फिर मैं एक चेन ले लूँगी फिर इस फूल के अंदर फिर मैं चार डबल कुरुशे ले लूँगी दो हो गए एक चेन ले ली फिर दो डबल कुरुशे हो गए फिर एक चेन लूँगी अब मैं क्या करूंगी देखो जो ये मेरे छेथ है इसके उपर मैं पहले एक डबल करोशा बनाऊंगी एक अब इसमें मैं तीन चेन बनाऊंगी दो तीन तीन चेन बना ली अब जहां मैंने डिब्बी बनानी है इसके अंदर मैं नो बारी बनाऊंगी 9 double crochet बनाऊंगी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 के बाद फिर 3 chain बनाऊंगी 2, 3 इसी तरह के से मैं सारे फूल में बनाऊंगी फिर जो मेरे 6 double crochet थे इसके आखरी वाले के उपर मैं 1 बनाऊंगी एक बना दिया, फिर एक chain लेली, फिर ये फूल बनाऊंगी बना लिया, फिर एक chain बना ली, फिर एक टावल बनाऊंगी, एक double crochet बनाऊंगी फिर एक, दो, तीन, ऐसी मैं 3 तीन डबी में इसी तरह के से अपलाई करूंगी दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, फिर तीन chain जैसे मैंने ये वाला फूल बनाया सेम ये ही बनेगा, सेम फिर तीसरा वाला ऐसे ही बनेगा, यहाँ पर, तो पहले मैं इसको बना लेते हूँ, फिर दिखाते हूँ आगे अब मैंने वापेस आ रही हूँ फिर, ये बना लिया मैंने किनारे का, अब एक chain ले लिए, फिर मैं एक double crochet इसमें बनाऊंगी एक मैं जो तीन chain ली थी, इसके अंदर से बनाऊंगी, अब मैं इसमें क्या करूंगी, एक, दो, दो chain लोंगी, पहले शुरू में मैंने 3 लिए, अब मैं 2-2 chain लोंगी, अब एक छोड़ दिये मैंने, पहले मेरे 9 थे, अब मेरे 7 हूंगे दो, तीन, चार, पांच, छे, और एक 7, पहले 7 थे, अब मैंने 2 छोड़ दे, क्योंकि मेरे यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर एक एक फंदा बढ़ रहा है, अब 2 chain लोंगी, एक, दो, तो अब मैंने क्या करना है, पहले मैंने, पहले मैंने इधर, जो मैंने पहले लिया था, डबल करोशे उसके उपर लिया था, फिर मैंने अंदर को लिया था, आब मुझे पहले अंदर से लेना है, फिर मुझे जो डबल करोशे पहले का बना है, उसके उपर लेना है, फिर एक chain बना के, अपने यह, चार डबल करोशे जो बन रहे है मेरे बीच में इसमें भी मैं पहले आप साथ बना लूँगी देखो मैंने यहाँ पे दो बना ले दो चेन ले ली अब मैं यहाँ पे साथ बना लूँगी पहले साथ बना लिए मुझे एक एक किनारे में छोड़ने है क्या करूंगी फिर एक दौ दो दो चेंड लेकरे इसके अंदर मैं पहले बना लूँगे कि फिर मैं जो मैंने पहले का डबल कुरुश है उसके उपर बाद में बनाऊओंगी फिर एक चेंड लेकर फिर चार बनाऊंगी मैंने एक चेन ले ली पहले का जो डबल करोशे है उसके उपर बना लिया फिर एक जो मैंने तीन चेन ले थी उसके अंदर बना लिया फिर एक दो दो चेन ले ली मैंने अब मैं इस किनारे को छोड़के दूसरे वाले में बना रही हूँ इसमें भी मैं 7 बनाओंगी ये डिजेन क्रोशे का दुनु तरफ से चलता है अब देखो अब मैं पहले और इसमें बनाओँगी फिर मैं इसमें बनाओँगी फिर मैं एक चेन लेकर जो मेरे 4 डेबल क्रोशे बन रहे हैं ये बनाओंगी एक चेन लूँगी बीच में चार डबल कुरुशे बना लिए अब ऐसे तो कुरुशे में बटन ऐसी ही लग जाते हैं लेकिन मैं यहाँ पे बटन होल बनाऊंगी देखो मैंने एक चेन ले लिए एक छोड़ दिया दूसरे में डाल दिया जब मैं वापिस आओंगी तो जो के हम एक यहाँ बनाई है, कुरुशेund छोड़ा है, उसमें मैं एक और बनादूंगी अब दो बना लिए टीन चावाल हो गए चार कावाल हो गए, यहाँ पे मैंने एक छोड़ा था तो देखो इस जाली में मैं एक डबल कुरुषय बना दूँगी क्योंकि मुझे आठ पंदे अपने पूरे करने है यह इस तरीके से यहां पर काज बन गया अब मैं बड़ा बटन लगाऊंगी तो मुझे यहां थोड़ा सा धागे से पैक कर लूँगी तो ऐसे क्या होता यह खुल जाते हैं जादा तो काज इस तरीके से बनते हैं कुरुषय में अब मेरी फिर डिजेन की बारी आ गई तो मैंने चेन लेली अब जो मेरे पाफ पहले दो हैं तो पहले तो मैं यह दो बना लूँगी एक बना लिया, एक डबल कुरुषय बना लिया दूसरा बना लिया फिर जो दो चेन डाली थी मैंने इसके अंदर से चेन की नीचे से डालके फिर 3 हो गए, फिर दो चेन लेली मैंने अब मेरे यहां पर 5 डबल कुरुषय आएंगे पहले नौ थे फिर साथ अब पांच आएंगे पांच आ गए अब फिर दो चेन लूँगे पहले मैं यहाँ फंदा ले लूँगे एक फंदा बढ़ा दिया मैंने फिर मैं यह दो को और बना दूँगे फिर अपना यह चार डबल कुरुशा ऐसे ही देखो फिर दो बना लिए तीन फिर दो चेन ले लिए फिर पांच डबल कुरुशा ऐसी मैं पूरी लाइन बना लेते हूँ पहले देखो इस तरह किस आए गई है फिर इसको पूरी लाइन बना लेते हूँ फिर आगे दिखाते हूँ अब की बार मेरे यहाँ पे चार फंदे हो जाएंगे एक दो तीन और एक चार फिर दो चेन लोगे और यहाँ पे मेरे अब तीन फंदे आ जाएंगे अगले जब वापिस आओंगे सलाई तो एक फंदा रहेगा तो मेरे डिबी ओबर हो जाएगी फिर मैं दूसरी डिबी डालना बताऊंगे अब इसी तरीके से सारी डिबीयां बना दूँगी मैं इसी तरीके से अब एक दो दो चेन बना के पहले मैं यहाँ पे फंदा बढ़ा लूँगे फिर मैं और फंदे बनाऊंगी अब फिर मेरे चार ऐसे ही मेरे सारे डिब्बियां बन जाएंगी चार फंदे बढ़ गए दो चेन डेली अब जो मेरे नो थे फिर साथ होए थे फिर पांच होए थे अब तीन हो गए अगली बार मेरा एक हो जाएगा उसमें तो मेरे डिब्बी खतम हो जाएगी तो मैं पहले ऐसे ही बना लेती इसको सारे को यहाँ तक फिर वापस आऊँगी फिर दिखाते हो अब मेरे यहाँ पे पहले चार थे अब पांस हो जाएंगे अब यह पांस हो गए दो चेन ले ली मैंने फिर मैं एक बना दूँगी यहाँ पे फिर दो चेन लूँगी फिर पहले जली के नीचे से बना लूँगी फिर यहाँ पे मेरे पांस हो जाएंगे अगले राउंड में मेरे फिर यह छे हो जाएंगे फिर उससे अगले राउंड में मैं दूसरी डिबी डालना बताऊंगी तो इस परकार मैं जड़ा पहले इसे बना लेती हैं इसी तरीके से अब मेरे यहां पे 6 बन जाएंगे 2 बन गए 3 4 5 अरे 6 अब यहां पे मैं 2 चेन लेके यहां ले लूँगी सिदा फंदा क्योंकि यह डिबी मेरी बंद हो गई है तो यहां से हमने दूसरी डिबी अपलाई करनी है जैसे हमने सुरू में डाला यहां से तो पहले हमने 2 चेन लीती 6 चे बनाए थे अब हमारा सेम वही आ गया कि 6-6 चावल आ गए हमारे 2 चेन आ गए हमारी बीच में तो 6 डबल करोशा इधर हो गए 6 उदर हो गए तो ऐसी मैं पूरी लाइन बनाऊंगी फिर अगली बारी से अगली सलाई जब आएगी वापिस तो डिजेन पढ़ना शुरू हो जाएगा तेको इस तरीके से अब यहाँ पर दुबारा से डिबी शुरू हो जाएगी 2 चेन लेली एक डबल करोशा ले लिया अब 5 इधर है मेरे तो यह टोटल मेरे 6 हो जाएगे अब मेरे एक टिबी तो पूरी हो चुकिया अब मैं दूसरी डिबी शुरू कर रहे हो देखो चार बना लिये मैंने जो मैं एक उसमें चार बना रहे हो एक चेन ले लिए मैंने अब मैं फिर क्या करूँगी? यहाँ पर सबसे पहले एक बनाऊंगी फिर मैं तीन चेन बनाऊंगी एक तो तीन सिरब एक ही बार तीन चैन बनेगी बाकी दो दो बनेगी अब इसमें मैं नो बारी लोगी जैसे मैंने डिबबी यहाँ पे शुरू कर Simon करिये है नीचे से इदर से सुरू करिये ऐसी मेरा अब यहाँ पे शुरू हो जाएगा अब एक ले लिया दो तीन चार पांच छे साथ आठ अरे नो नो के बाद फिर मैं तीन चेन लोँगी दो तीन तीन चेन ले ली मैंने अब मैं इसके जो छे बनाए मैंने उसके आखरी वाले के उपर मैं ये बना दूँगी अगली बार से मैंने दो दो ही लेनी जब मैंने यहां शुरुआत करनी है तब ही मैंने तीन तीन चेन लेनी है तब हमारे यहां अंदर फंदे बढ़ते जाएंगे इस तरीके से ये फली बन जाएगी तो ऐसे ही पहले पूरा बना लेते हूँ फिर दिखाती। आगे, इतना बना लिया, मैंने इस तरीके से ही बने गई है, यह मेरा इधर का है, जिसमें मैंने काज बनाए है, इसमें देखऊ काज भी बनाए है, और यह मेरे नीचे है, जो बटन लगेगा जिसमें, तो मैं अब थोड़ा बना लेती हूं और फिर दिखाऊंगे, बनना सेम होई है, डिबी, तीन डिबी हो गई मेरे, दो डिबी तक मैंने आपको दिखाया था कि इस तरह के से बनेगा, और थोड़ी सी मेरी उन कमपट रही तो उपर मैं दो कलर से बनाऊंगे, तो देखो दूस तो बाकी मैं फिर बाद में बताऊंगे, जब मैं मुड़ा गटाऊंगे, और गले की घटाई दोंगे, तो तब तक मैं थोड़ा बना लेती हूं इसी तरह के से पूरा बन जाएगा, फिर दिखाते हूं आगे अब मेरा मुड़े तक हो गया, अब मैं यहाँ पे मुड़ा गटाऊंगे, तो देखो कैसे गटाऊंगे मुड़ा, यह आम होल की घटाई हो रही है अब मुझे ऐसी डिजेन नहीं बनाना इसमें, प्लेन बना के ले जाऊंगे, मैं थोड़ा सा अगले बार इसको छोड़ दूँगी, इस तरीके से अब मैं पूरा डिजेन बना लूँगी यहां से, यहां से यहां तक अब अपनी डिजेन बना लूँगी, यह मैंने छोड़ गया, अगले सलाई में आऊंगी, यहां से मैं वापिस हो जाऊंगी तो मैंने जैसे पहला वाला मुड़ा घटाया, आगे पेज का, तो यहां पर मैंने पहले पिलेन बना लिया था, तो नौ मैंने यहां पर छोड़ दे, फिर मैंने यहां पर पांस लिया, अगली सलाई में फिर मैंने इन में से, यह पांस छोड़ दे, और यहां पर, यहां प यह आम होल की सेड में, फिर चार चार लेके गई हूं, तो इसी तरीके से मैं यह मुढ़ा गटाओंगे, तो वेसे मैंने यह पीछे का पेज भी बना रख है, देखो, यह भी मेरा तयार है, इसके भी मैंने मुढ़ा इसके साथ गटा के जोड दिया, एक पेज यह पीछे का इ तो पीछे जोड़ूँगी तो इसको मैं सिलाई कर दूँगी पीछे साइड को तो मैं पहले जरा यह मुड़ा घटा लेते हूं फिर देखाते हूं आगे अब मेरा डीजैन या पर खतम हो रहा है ये वाली फाली इनको मैं प्लेण बना ये ले जाऊंगी क्योंकि यह तक मुझे घटाई करनी है तो अब की बार मैं यहां पर डीजैन पड़ना था तो यहां पर मैं डीजैन महीं डालूँगी तो मैं इस तरह के से इसको प्लेन ही बना के ले जाओंगी सारा क्योंकि मैं घटा के लाओंगी अभी वापिस तो पहले मैं इसको यहां ता घटा लेते हूँ अब इसमें मुझे पांच बनाने है एक, दो, तीन, चार, और एक पांच फिर मैं यहां से वापिस हो जाओंगी जब तक मेरे यहां पर चार नर रजा है इसके साथ के लिए यहां पर जो यह फूल, यह तितली बनी है इसके चार नर रजा तब तक मैं इनको घटाओंगी तो अभी मैं यह सलाई बना लेते हूँ पहले फिर इसी सलाई में मैं गले की घटाई भी बताऊंगी तो मैंने भीगला बनाया तो कैसे घटाया भीगले में तो वो भी दिखाऊंगी आगे अब मैं यहां पे गला घटाऊंगी तो यह फूल नहीं बनाऊंगी अब की बार देखो एक मैंने जो chain ले रही थी पहले मैं chain ले रखे वो हटा देते हूं जहां पे chain ले रही थी एक उसमें से ले लिया एक इसके बीच में से ले लिया एक इसके बीच में से ले लिया अब इसको मैं छोड़ूंगी अब मैं chain नहीं लूँगी यहां पे सीधा मैं जो दो बना रही हूं पहले दो चावल दो डबल करोशे उसके उपर बना लूँगी फिर यहां पर चेन लेके बोर्डर बना दूँगी तो इसमें क्या होता है आते जाते दोनु बारी फंदा घटता है उल्टे में भी सीधे में भी एक करोशे का जल्दी बढ़ जा अगली बार फिर में एक फंदा घटता हूंगी सिर्फ यह चीज और बता दूं कि जो हम यहां पर डबल धागा लगा रहे हैं तो देखो किनारी देखो बिल्कुल फिनिसिंग से आ रखिया है तो डबल धागा कैसे उठाते हैं साथ में मैं यह भी बताते हूं आप लोगों देखो धागा डबल भी चल रहा है और कहीं दागा छूट भी नहीं रहे है तो सफाई से किनारी आ जाती है अब मैं इस दागे से बना लेते हूं पहले फिर मैं बोर्डर बनाके यहां तक आ गई हूं देखो अब फिर यहां पर मुझे फंदा घटाना है तो चेन मुझे लेनी नहीं है एक छोड़के मुझे दूसरे में लेना है बाकी जो पिलेन है यह पिलेन बना देना है जो डीजेन है उसको डीजेन बना दूंगी इसी तर फिर मुझे लाश्ट में चार रखने है एक दो तीन चार अगली बार फिर मैं दो और घटा दूंगी इस तरीके से मेरा यह मुझ्डा पूरा हो जाएगा तो आगे बताओंगी फिर थोड़ा बना लेते हूं तो स्वाटर मेरा तियार हो गया देखो इस तरीके से यह पूरा कर दिया मैंने अब इसके बाजू अगले वीडियो में बताओंगी इसमें इतना ही बताओंगी अभी इसमें बाजू भी लगानी है यह मैंने बीगला बनाया था देखो इस तरीके से घटाई हुई है यहां पंदों के बीच में इधर इंसक्रक्राइब के डाय होई है अब यहाँ पर मैंने के तक हम यहां से जोड़ है यहां पर इस साइड से भी बनाया अर्गी जोडे बिच Standing よね जोड़ दिया इधर नहीं जोड़ा पीछे बीचों बीच में सेंटर बना के इसमें मैंने जोएंट कर लिया अब फुट बाकी स्वेटर मैं अगले वीडियो में डालूंगी थेंक्यू लाइक सेर जरूर करना प्लीज अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा होगा तो प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर देना और ऐसे मैं नए नए डिजैन लेके आऊंगे आप लोग को यहां यह ओप अच्छा लगेगा थेंक्यू शारी पीछे के पलीज में में मैं बताना भूल गयी पीछे के पलीज में चैनल टाली हैं 116 से बनाई हैं आगे के पेज में में इसमें मैं और 264 chain ने डाली हैं तो 64 chain यह पट्ञे के भी इसी मैं लगे हैं तो 64 chain आठ मैंने पट्ञे के बनाएं और 2 मैंने बीच में सेंटर में डाले हैं यहांपे कि पट्ञे के इतर बराबर आउट लाइन हो जाएगी और बाकी मैंने डिजैन डाला है तो 64 चेन मैंने आगे के पल्लों के लिए डाले और 126 फंदे मैंने 126 चेने मैंने पीछे के लिए डाली है तो यह डबल एक्सल साइज का बना हूँ है यह बहुत 12 नमर के कुरोशे से बनाया है तो आप अपने उनके हिसाब से कुरोशे लगाए है थेंक्यू झाला है तो